नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूँ आपके साथ शिप्रा सैनी। देश के चुनावी माहौल के बीच अब किसानों का मुद्दा एक बार फिर से गर्माता नजर आ रहा है। विपक्षी पार्टियाँ पूरी तैयारी में हैं कि किसानों को किस तरीके से साधा जाए, तो वहीं सरकार किसानों के लिए नई स्कीम लाकर और पुरानी स्कीम के फायदे गिनाकर उन्हें साधने की भरपूर कोशिश करेगी। लेकिन इन सब के बीच अब देश के उपराष्ट्रपति Jagdeep Dhankhar ने हरियाणा के किसानों से मुलाकात की है, उन्हें सम्मानित किया है और साथ ही भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi की तारीफ की है। उन्होंने ये कहा है कि भारत के प्रधानमंत्री के दिल और दिमाग पर किसान हावी है। ये बड़ी बात Jagdeep Dhankhar की ओर से कही गई है। उन्होंने ये भी कहा कि चौधरी चरण सिंह जी की जो सोच किसानों के लिए थी, इस सोच को जमीनी हकीकत में तब्दील करने का काम भारत के वर्तमान प्रधानमंत्री Narendra Modi कर रहे हैं। तो जाहिर तौर पर Jagdeep Dhankhar जो साफ तौर पर कई मंच से बार-बार उन्होंने ये कहा है कि मैं किसान का बेटा हूं, मेरे परिवार के लोग खेती करते हैं और उनकी तरफ से अब हरियाणा के किसानों से मुलाकात की गई है। संसद भवन में ये मुलाकात हुई है। दरअसल Jagdeep Dhankhar उपराष्ट्रपति जो है देश के, उन्होंने हाल ही में किसानों को न्योता दिया था जहां संसद आने का, तब वो संसद पहुंचे।
आप एक लकीर के फकीर मत हुए कि हमारे यहाँ तो गाजर मूली होगी या आलू प्याज होगा। थोड़ा सा वो भी देखिए कि जो हम पैदा कर सकते हैं। सरकार ने बहुत क्रांतिकारी कदम उठाया है, बड़े खर्चे के बाद उठाया है कि किसान को उसकी मिट्टी की जानकारी देते हैं। शुरू में लगता है इसका मतलब क्या है, पर जब आप सोचोगे आर्थिक दृष्टि से इसका बहुत बड़ा मतलब है। तो प्लीज डाइवर्सिफाई, दिमाग लगाइए कि मैं और क्या कर सकता हूं। दुनिया का सबसे बड़ा व्यापार एग्रीकल्चर प्रोड्यूस का है। आप ये कीजिए, इसमें दिमाग लगाइए। आप नौकर मत बनने की सोचिए, लोगों को नौकरी देने की सोचिए। जब ऐसे व्यापार में आप जाओगे तो आपके यहाँ चार्टर्ड अकाउंटेंट नौकरी करेंगे, आपके यहाँ मैनेजमेंट के लोग आपको मदद करेंगे।
ये थोड़ा सा सोच के बाद आप कर पाओगे।
आपको ये बता दें कि उपराष्ट्रपति Jagdeep Dhankhar ने न सिर्फ मुलाकात की, बातचीत किसानों के साथ की, उनके साथ खाना खाया और उन्होंने किसानों से बातचीत करते हुए ये कहा कि लकीर के फकीर मत बनिए, नया सोचिए। ये बड़ी बात उनकी तरफ से कही गई और कहा कि आप नौकर बनने की मत सोचिए, बल्कि लोगों को नौकरी देने की सोचिए। ये तमाम बड़ी बातें किसानों को कही गई हैं। जाहिर तौर पर देश में किसानों का मुद्दा हर चुनावों में देखने को मिला है और चूंकि राजस्थान और मध्य प्रदेश, इसके अलावा छत्तीसगढ़, तेलंगाना और कई राज्यों में विधानसभा चुनाव हैं, इन चुनावों को देखते हुए खासतौर पर राजस्थान और मध्य प्रदेश की बात की जाए तो वहां पर किसानों को साधने के लिए BJP हर संभव कोशिश कर रही है। किसान सम्मान निधि हो या किसानों के लिए जो अन्य योजनाएं सरकार की ओर से चलाई गई हैं, उसका लाभ किसानों को कितने बड़े पैमाने पर पहुंचा है, इसकी जानकारी लगातार दी जा रही है। लेकिन अब देश के उपराष्ट्रपति Jagdeep Dhankhar, जो कि किसान परिवार में पैदा हुए हैं, जो बखूबी तरीके से किसानों का दर्द, किसानों की तकलीफ और किसानों की समस्या को समझते हैं, अब उन्होंने देश के किसानों से मुलाकात की है। और आपको मैं ये बता दूं कि हरियाणा के लगभग 50 से ज्यादा प्रगतिशील किसानों को संसद भवन में बुलाकर सम्मानित करने के बाद उनके साथ भोजन उपराष्ट्रपति ने किया और उन्होंने कुछ दिनों पहले ही चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय में कृषि विकास मेले के दौरान इन्हें नए संसद भवन देखने के लिए न्योता उपराष्ट्रपति Jagdeep Dhankhar ने दिया था और इसी दौरान उन्होंने किसानों को अर्थव्यवस्था की रीढ़ की हड्डी बताते हुए ये कहा कि जब किसान हंसता है तो सभी वर्गों में खुशहाली आती है। ये बड़ी बातें किसानों के सामने उपराष्ट्रपति की ओर से कही गई, लेकिन इसी के साथ साथ देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi की तारीफ भी उन्होंने की है। जाहिर तौर पर जो उपराष्ट्रपति Jagdeep Dhankhar हैं वो राजस्थान से ताल्लुक रखते हैं। राजस्थान में बड़े पैमाने पर खेती होती है। राजस्थान में जो मौजूदा सरकार है, गहलोत सरकार, उनकी सरकार में किसान जो है पूरी तरीके से त्रस्त नजर आए हैं। वहां पर किसानों का कर्जा माफ करने का जो वादा किया था वो वादा सरकार ने पूरा नहीं किया, इसलिए किसानों की नाराजगी भी वहां पर है। और क्योंकि उपराष्ट्रपति जो है Jagdeep Dhankhar वो राजस्थान का दौरा लगातार करते रहते हैं।
इससे वहां के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत बौखलाए हुए भी हैं। उन्होंने तो हाल ही में ये यहां तक कह दिया कि उपराष्ट्रपति को ये जो दौरे हैं नहीं करने चाहिए, ये राजनीति से प्रेरित नजर आते हैं। तो ये तमाम बातें उनके लिए कही गई हैं, लेकिन अब उन्होंने किसानों को संबोधित करते हुए संसद भवन में ये कहा कि मैं आप लोगों को प्रेरित करता हूं और ये बहुत गंभीरता से कह रहा हूं कि भारत के प्रधानमंत्री के दिल और दिमाग पर किसान हावी है। किसान के लिए जो नीतियां की गई हैं उनका मैंने अध्ययन किया है। मैं जो आज आपको कह रहा हूं ये सोच चौधरी चरण सिंह जी की थी, कम समय के लिए प्रधानमंत्री बने, लेकिन इस सोच को जमीनी हकीकत का रूप भारत के वर्तमान प्रधानमंत्री Narendra Modi दे रहे हैं। ये बड़ी बात उपराष्ट्रपति की ओर से कही गई है। तो ये तमाम बातें उनकी तरफ से कही गई, लेकिन इतना तय है कि देश में चुनाव है, पांच राज्यों में चुनाव है, उसके बाद 2024 में lok sabha चुनाव होने जा रहा है और जाहिर तौर पर किसान एक बड़ा मुद्दा रहेगा, क्योंकि किसानों को लेकर देश में लगातार सियासत होती रही है, चाहे चुनाव हरियाणा का हो या फिर उत्तर प्रदेश का हो या फिर पंजाब का हो, किसान एक बड़ा मुद्दा रहा है और किसानों को मुद्दा बनाकर कई सियासी पार्टियों ने वोट बैंक हासिल करने की भी कोशिश की है। चाहे बात उत्तर प्रदेश की ही क्यों ना कर ली जाए, वहां पर राकेश टिकैत, फिर चाहे वो सत्यपाल मलिक जैसे चेहरे हों जो कि किसानों को बरगलाने में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ते हैं। जिस तरीके से किसान आंदोलन भी हमने देखा कि किस तरीके से किसानों का इस्तेमाल किया गया, लेकिन किसान के लिए किस तरीके से तमाम योजनाएं चलाई जाएं, तमाम जो उनकी समस्याएं हैं उनका हल किया जाए, इसको लेकर सरकार लगातार प्रयास कर रही है। हालांकि किसानों के मुद्दे पर लगातार सियासत देखने को मिली है। जैसा कि मैंने बताया कि Jagdeep Dhankhar चूंकि राजस्थान से हैं और राजस्थान में विधानसभा चुनाव कुछ ही दिनों के बाद हैं, तो ऐसे में वहां का सियासी माहौल गरमाया हुआ है। वहां के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने उपराष्ट्रपति Dhankhar के राजस्थान दौरों पर भी सवाल उठाया। हालांकि इस पर भी Jagdeep Dhankhar की ओर से पलटवार जो है वो किया गया और पलटवार करते हुए उन्होंने शायराना अंदाज में जवाब जो है वो गहलोत को दिया था और ये कहा कि जिंदगी में बड़ी कोई सजा नहीं, जिंदगी क्या है पता ही नहीं, खता क्या की हमने ये उन्हें पता ही नहीं, आपत्ति क्यों है अपने घर आने में, ये बड़ी बात उनकी तरफ से कही गई थी। उन्होंने ये भी कहा कि नेताओं द्वारा उनके बारे में बयानबाजी करने से मन दुखी होता है, उनके लिए नेताओं ने किन किन शब्दों का इस्तेमाल किया सब जानते हैं कि देश हम सबका है, बेवजह संवैधानिक पद पर बैठे व्यक्तियों के लिए राजनीति नहीं करनी चाहिए, उन्हें राजनीति में घसीटना गलत है।
साथ ही मैं आपको ये भी बता दूं कि दरअसल जो उपराष्ट्रपति Jagdeep Dhankhar हैं वो खुलकर मोदी की तारीफ करते हैं, खुलकर उनकी सरकार की तारीफ करते हैं, उनके कार्यों की सराहना करते हैं और जाहिर तौर पर इस पर विपक्ष के कई नेता बार-बार सवाल उठाते हैं कि Jagdeep Dhankhar अब देश के उपराष्ट्रपति हैं, वो BJP के नेता नहीं हैं जो कि BJP के कार्यों की तारीफ करते हैं, योजनाओं की तारीफ करते हैं, लेकिन वो जाहिर तौर पर एक संवैधानिक पद पर बैठे हैं, उनका मत है, उनका हक है, वो किसी की भी तारीफ कर सकते हैं, लेकिन विपक्षी दलों के नेताओं को ये तारीफ पचती नहीं है। लेकिन सवाल तो ये भी पूछा जाता है कि जब हामिद अंसारी दरअसल उनकी तारीफ करते थे, जब वो उपराष्ट्रपति थे, जिस तरीके की बयानबाजी वो करते थे, तब क्या विपक्ष इस पर सवाल उठाता था? तो ये तमाम चीजें हैं जिसको लेकर कहीं ना कहीं राजनीतिक बहस जो है देश में देखने को मिली। लेकिन चुनावों के इस माहौल में किसान एक बड़ा मुद्दा जिस पर अब उपराष्ट्रपति Jagdeep Dhankhar ने खुलकर प्रधानमंत्री Narendra Modi की तारीफ की है और ये कहा है कि दरअसल किसानों के लिए प्रधानमंत्री के दिल और दिमाग पर किसान हावी हैं। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले को लेकर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।